नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel one nation one exam पर। तो दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आज की प्रकाशित खबर की माने तो यूपीटीईटी का परिणाम 25 फरवरी को जारी किया जाएगा। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी यूपीटीईटी 2021 के घोषित कार्यक्रम के मुताबिक परिणाम 25 फरवरी को जारी होना है। जब परीक्षा कार्यक्रम प्रस्तावित किया गया था तब विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई थी। अब आचार संहिता लागू होने के कारण परिणाम घोषित करने के लिए शासन को पत्र भेजकर अनुमति मांगी गई है। यह नौकरी की परीक्षा न होने के कारण अनुमति मिलने की संभावना है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा नियामक प्राधिकारी यानी पीएनपी ने 23 जनवरी को दो पालियों में यह परीक्षा आयोजित कराई थी। इनमें कुल विद्यार्थियों की संख्या लिखी हुई है। इसके तीन दिन बाद पीएनपी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी जी ने वेबसाइट पर उत्तरमाला जारी कर अभ्यर्थियों से एक फरवरी तक आपत्ति मांगी थी। तय अवधि में अंठानवे अभ्यर्थियों ने निर्धारित शुल्क जमा कर कुछ उत्तरों पर आपत्ति जताई। आपत्तियों के को विषय विशेषज्ञों से निर्धारित कराने का समय 21 फरवरी निर्धारित है। पीएनपी अपडेट उत्तरमाला 23 फरवरी को जारी कर, करने और 25 फरवरी को परिणाम घोषित करने की तैयारी में है, लेकिन उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव आचार संहिता लागू होने के कारण संशय है। ठीक है, यहाँ पे भी आप एक और खबर देख सकते हैं। यहाँ पे भी लिखा हुआ है टीईटी के परिणाम को मांगी अनुमति, यानी यूपी टीईटी 2021 का परिणाम 25 फरवरी को घोषित होना है। उससे पहले सचिव परीक्षा नियामक पदाधिकारी ने शासन को पत्र लिखकर यह जानकारी चाहिए कि विधानसभा चुनाव के दौरान परिणाम जारी करने पर कहीं आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन तो नहीं होगा। हालांकि यूपी टीईटी की परीक्षा कार्यक्रम चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले 22 दिसंबर को ही जारी कर दी गई थी। ऐसे में कोई अड़चन नहीं आनी चाहिए। इसके बावजूद परीक्षा नियामक पदाधिकारी कार्यालय ने एहतियातन अनुमति मांगी है। यूपीटीईटी तेईस जनवरी को दो पालियों में आयोजित की गई थी। ठीक है, इसके अलावा CTET की बात करें तो CTET का परिणाम इसी सप्ताह, सी CTET 2021 का परिणाम इस सप्ताह घोषित होगा। इधर परिणाम जारी होने के बाद बोर्ड पंजीकृत अभ्यर्थियों को ओएमआर एवं कैलकुलेशन सीट की प्रति उपलब्ध कराएगा। बोर्ड की ओर से पहली बार देश भर में यह परीक्षा ऑनलाइन मोड मोड पर 16 दिसंबर से 21 जनवरी तक आयोजित की गई थी। आपत्तियों का निस्तारण करते हुए अंतिम आंसर की तैयार कर ली गई है और इसी हफ्ते बोर्ड अधिकृत वेबसाइट पर परीक्षा के परिणाम के साथ अंतिम आंसर की जारी करेगा। उल्लेखनीय है कि इस बार देश भर में 15 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने यह परीक्षा दी थी। ठीक है दोस्तों, यही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर क्लिक अवश्य करें। धन्यवाद दोस्तों।